हेलो चिल्ड्रन, आज के इस वीडियो में आप लोग क्लास टेंथ का एक पोएम जिसका टाइटल द ट्रीज है वो पढ़ेंगे। Can there be a forest without trees? क्या कोई जंगल जो है वो बिना पेड़ का हो सकता है? चिल्ड्रन, जैसा कि आप सभी जानते हैं, इनफैक्ट हम भी जानते हैं, तो एक जंगल वही होता है जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा पेड़ पौधे पाए जाते हैं, जहाँ पे जंगली जानवर भी रहते हैं। तो क्या आपको ऐसा लगता है कि कभी एक ऐसा भी फॉरेस्ट हो सकता है, जंगल हो सकता है जहाँ पे पेड़ ही ना हो? क्या ऐसा पॉसिबल है? मुझे तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। Where are the trees in this poem and where do they go? इस पोएम में ये जो ट्रीज जो है यानी कि पेड़ जो है वो कहाँ जा रहे हैं, तो चलते हैं ये समझने के लिए। चिल्ड्रन, सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि इस पोएम में जो वर्ड ट्रीज का प्रयोग किया गया वो नैरेटर यानी कि जो इसके राइटर जो हैं वो ट्रीज का प्रयोग जो है वो वुमेन यानी कि औरत के लिए किए हैं। और यहाँ पे जो वर्ड दूसरा जो फॉरेस्ट आया है वो होम के लिए यानी कि घर के लिए किया गया। तो सबसे पहले इसके पैराग्राफ को समझने के लिए चलते हैं। चिल्ड्रन, पैराग्राफ वन जो है वो आपका द ट्रीज से लेकर के बाई मॉर्निंग तक आपका पहला पैराग्राफ है, ठीक है। तो पहले पैराग्राफ को समझने के लिए चलते हैं। The trees in sight are moving out into the forest, यानी कि जो जंगल के जो पेड़ जो हैं, जितने भी जंगल के जो पेड़ पौधे जो हैं, अब वो उस जंगल से बाहर जा रहे हैं, यानी कि जंगल को छोड़ करके वो दूसरी जगह पे जा रहे हैं। The forest that was empty all this days, जो ये फॉरेस्ट जो थे वो पहले पूरी तरीके से खाली हुआ करते थे। अब चूंकि ये फॉरेस्ट जो है वो पूरी तरीके से वहाँ पे कोई पेड़ पौधे नहीं हैं, तो जहाँ पे पेड़ पौधे नहीं रहेंगे तो वहाँ पे चिड़िया तो रहेंगी ही नहीं। तो यहाँ बताया गया कि where no bird could sit, अब पेड़ पौधे ही नहीं रहेंगे तो वहाँ पे चिड़िया जो है वो बिल्कुल बैठ ही नहीं सकती थी। नो इंसेक्ट हाइड, और वहाँ कोई भी कीड़े मकोड़े जो है वो छिप नहीं सकते हैं। आप देखे होंगे चिल्ड्रन कि अगर किसी भी पेड़ पौधे के हम जड़ को उखाड़ते हैं तो वहाँ पे उस जड़ के नीचे बहुत ही ज़्यादा कीड़े मकोड़े छिपे रहते हैं। No sun bury its feet in shadow, अब चूंकि वहाँ पे कोई पेड़ पौधे नहीं रहेंगे तो यहाँ जो सूर्य का जो प्रकाश जो आएगा उस सूर्य के परछाई में सूर्य जो है वो अपने पैरों के छाया को भी नहीं छिपा पाएगा। The forest that was empty all these nights, यह पूरा फॉरेस्ट जो जंगल जो है यानी कि घर जो है ये पूरी तरीके से अब ये पूरी रात क्या है, खाली है। Will be full of trees by morning, ये कल सुबह तक पूरी तरीके से ये फिर पेड़ों से भर आएगा। तो चिल्ड्रेन एक्चुअली ये जो राइटर जो हैं ये क्या बताना चाहते हैं कि अब जो औरतें जो हैं, जैसा कि हमारे कस्टम में ट्रेडिशन में है कि औरतें जो हैं उनको घर में रहना पड़ता था, ऐसा ट्रेडिशन हमारे यहाँ चलते आ रहा है। तो अब ये औरतें जो हैं अब वो उस फॉरेस्ट को छोड़ करके यानी कि उस घर को छोड़ करके बाहर जा रही हैं और वो सभी काम भी कर रही हैं। जैसे आज हम देखते हैं तो औरतें जो हैं वो इंजीनियर हो चुकी हैं, डॉक्टर हो चुकी हैं, वो सारे कामों को कर रही हैं। तो ये रहा हमारा पैरा नंबर वन चिल्ड्रन। चलते हैं पैरा नंबर टू पर। All night the roots work, पूरी रात यह जो जड़ जो है यह क्या करेंगे, कार्य करेंगे, यानी कि दिन भर वो काम करेंगे, रात भर। To disengage themselves from the cracks in the veranda floor, क्योंकि जो वरांडा फ्लोर जो है, वरांडा जो बाहर की ओर है, उससे वो अपने जड़ को जो क्रैक जो है वहाँ से अपने आप को वो डिसएंगेज कर सके, यानी कि बाहर कर सकें। तो फिर से आपको चिल्ड्रन पता होगा कि वो जो रूट जो है वो किसके लिए, तो औरत के कदम के लिए बताया गया कि अब ये औरत जो है वो अपने घर के वरांडा फ्लोर जो है उससे वो बाहर निकलेंगी, घर की दीवारों को पार करके। The leaves strain towards the glass, देखो देखो जो पत्ते जो पेड़ के जो हैं वो ग्लास की ओर स्ट्रेन कर रहे हैं, यानी कि तनाव मार रहे हैं। अब वो वहाँ से ग्लास को तोड़ करके बाहर निकल रहे हैं। स्मॉल टिक्स जो छोटे छोटे जो टहनियाँ जो हैं स्टीफ विथ एक्सर्शन, वो फोर्स के साथ प्रेशर के साथ बाहर निकल रहे हैं। लॉन्ग क्रैम्ड बो, जो बड़े बड़े लंबे लंबे जो बो यानी कि डालियाँ जो है वो पूरी तरीके से आगे निकलने की कोशिश कर रहे हैं। Under the roof like newly discharge patient half dazed moving to the clinic doors. तो यहाँ पे चिल्ड्रेन जो पोएट जो है वो बताना चाहता है कि वो कंपेयर कर रहा है, जो पेड़ के जो रूट्स जो हैं उनको वो बाहर निकाल रहा है ग्लास से, शीशे से, घर के बरामदा फ्लोर से, कि वो जिस तरीके से एक घबराया हुआ डेस्ड यानी कि एक घबराया हुआ बहुत दिनों से किसी भी पेशेंट को रखा जाता है हॉस्पिटल में, तो जिस तरीके से वो बाहर निकलने के लिए पूरी तरीके से खलबलाया रहता है कि अब मुझे इस जगह से आज़ादी मिले, मैं दूसरी दुनिया को घूमूं, तो वो उस चीज़ों को बताने के लिए यहाँ पे तुलना कर रहा है कि अब ये औरतें जो हैं वो भी पूरी तरीके से घर को छोड़ करके बाहर निकल रही हैं सारे कामों को करने के लिए, पूरी दुनिया देखने के लिए।
I sit inside, अब पोएट बोल रहा है कि मैं अभी घर के अंदर बैठा हुआ हूँ। Doors open to the veranda writing long letters. अब पोएट जो है वो घर के अंदर बैठा हुआ है और जो दरवाजे जो हैं वो बाहर की ओर यानी कि बरामदा की ओर खुले हुए हैं। और पोएट जो है वो बैठ करके क्या कर रहा है कि राइटिंग लॉन्ग लेटर्स, वो बड़े बड़े लेटर्स यानी कि पत्र लिख रहा है, स्टोरी लिख रहा है, इन विच जिसमें I scarcely mention the departure of the forest. वो ये सारी चीज़ें बता रहा है कि देखो देखो ऐसा हो रहा है, लेकिन उन्होंने अपने इस लेटर में अभी ये जिक्र नहीं किया गया कि ये पेड़ जो हैं वो जंगल से बाहर निकल ही चुके हैं, डिपार्ट कर चुके हैं। डिपार्चर वर्ड जो है वो चिल्ड्रन बाहर निकलने के लिए होता है, रिलीज होने के लिए। Of the forest from the house यानी कि जंगल के घर से वो बाहर निकल गए हैं। यानी कि पोएट जो है वो अब भी लेटर लिख रहे हैं जिसमें उन्होंने ये नहीं बताया है कि अब वो पूरी तरीके से जो औरतें जो हैं वो बाहर निकल ही गई हैं। द नाइट इज फ्रेश, अब वो बता रहे हैं कि जो आसमान जो है वो पूरी तरीके से फ्रेश है, साफ है। द होल मून शाइन्स, पूरा जो चंद्रमा जो है यानी कि फुल मून जो है वो चंद्रमा जो है वो पूरी तरीके से चमक रहा है। इन स्काई स्टिल ओपन, और पूरा आसमान जो है वो खुला है यानी कि कोई बादल नहीं है, आसमान पूरी तरीके से फ्रेश है। The smell of leaves and lichen still reaches like a voice into the rooms. और जब वो लेटर को लिख रहे हैं तो उस समय पोएट जब आसमान पूरी तरीके से फ्रेश रहता है तो जो स्मेल ऑफ लिप्स यानी कि पत्तों की जो स्मेल जो है, महक जो है, और लिकेन जो होते हैं उनके जो महक जो है वो कवि के माइंड तक, कमरे में बैठा कवि जो लेटर को लिख रहा है इसके माइंड तक आकर के उसका एक आवाज़ जैसे है वो कवि के कानों तक गूंज रहा है। तो चलते हैं पैरा नंबर नेक्स्ट पे children. My head is full of whispers which tomorrow will be silent. Poet जो है वो बता रहा है कि अभी जिस तरीके से मैं स्टोरी को, कहानी को लिख रहा हूँ, लेटर को लिख रहा हूँ, तो उसमें मेरा जो हेड जो है, अभी मेरा जो सिर जो है वो पूरी तरीके से विस्पर्स यानी कि बहुत बातों से बुदबुदा रहा है, यानी कि वो बहुत सारी चीज़ों से अभी भरा पड़ा हुआ है, मेरे दिमाग में बहुत सारे ख्याल आ रहे हैं। Which tomorrow will be silent, जो कल को पूरी तरीके से साइलेंट यानी कि शांत हो जाएंगे, कल को मेरे पास कोई आवाज़ विस्पर्स जो है वो मेरे दिमाग में नहीं रहेंगे। लिसन, सुनो, द ग्लास इज ब्रेकिंग, देखो अब ये जो ग्लास जो है, घर का जो ग्लास शीशा जो है, खिड़की जो है वो भी अब क्या हो रहे हैं, टूट रहे हैं, यानी कि अब जो औरतें जो हैं वो बाहर निकलने के लिए तैयार हैं। The trees are stumbling forward, जो पेड़ जो हैं वो आगे की ओर स्टम्बल कर रहे हैं, यानी कि अब वो उस जगह को छोड़ करके मूव कर रहे हैं। इनटू द नाइट, रात में, winds rush to meet them, हवाएं जो हैं वो तेज़ी से आवाज़ करते हुए वो क्या कर रही हैं, वो भी पेड़ों से मिलने के लिए जा रही हैं। द मून इज़ ब्रोकन, वो पोएट जो है वो मून का तुलना एक मिरर से करता है कि जो मून जो है यानी कि चंद्रमा जो है वो ब्रोकन लाइक अ मिरर, वो एक शीशे के जैसा टूट गया, यानी कि आधा पार्ट जो है वो चंद्रमा को दिखाई देता है। Its pieces flash now in the crown of the tallest oak, और उसका एक जो पार्ट जो है उस चंद्रमा का जो एक बचा हुआ मिरर का जो पार्ट जो है वो जो बड़ा सा जो टॉलेस्ट का टॉलेस्ट ओक ट्री जो है उसका वो ताज बन गया है। सो चिल्ड्रन, क्लास टेंथ का वीडियो ये रहा आप लोगों के लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो हमारे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें, करेंगे, और अगर आपको वीडियो पूरी तरीके से समझ में आ गया होगा तो अब आप लाइक और सब्सक्राइब हमारे चैनल को ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि आपको आगे और भी हमारे वीडियो जो हैं वो आपको मिलते रहें।